Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ इम्पोर्टेंट सॉल्वेंट की लिस्ट। तो इससे पहले मैंने वीडियोस बनाए थे रीजेंट पे, बेस पे। आई होप आपको वो पसंद आए होंगे। अगर आप चैनल पे नए हो और आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो उन वीडियो में मैंने रिएजेंट की लिस्ट दी थी, उसमें अराउंड सेवेंटी रिएजेंट थे, तो वो आपको CSIR NET, GATE and JAM के लिए पढ़ने हैं। फिर वन ज़ीरो फाइव नेम रिएक्शन की भी मैंने लिस्ट दी हुई है, तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखें। तो उतने नेम रिएक्शंस तो आप कर ही लेना। फिर मैंने एक और वीडियो बनाया है, वो है हमारा how to read Clayden, carruther and Nantz. तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखें, तो वो भी आपको हेल्पफुल होगा। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, हमें रीजेंट, सॉल्वेंट, बेस, कैटलिस्ट, इसकी लिस्ट की ज़रूरत क्यों है, तो वो देखते हैं। तो दोस्तों, जो हमारे Organic Chemistry हैं उसमें क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ रिएक्शन से आते होते हैं। तो रिएक्शन में क्या होता है, लेफ्ट साइड पे रिएक्टेंट दिए हुए होते हैं और राइट साइड पे हमें प्रोडक्ट को देना होता है, और जो हमारा एरो है उस पर कुछ लिखा हुआ होता है। तो वो क्या-क्या हो सकता है, वो आपको कैटलिस्ट भी दिया हुआ हो सकता है, बेस भी दिया हुआ हो सकता है, रिएजेंट भी दिया हुआ हो सकता है, सॉल्वेंट भी आपको दे सकते हैं, फिर टेम्परेचर एंड प्रेशर भी वहाँ पे लिखा हुआ होता है। तो टेम्परेचर एंड प्रेशर को तो हम उसकी यूनिट से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये हमारा टेम्परेचर है और ये हमारा प्रेशर है। बट बाकी की चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पे रीजेंट कौन सा होगा, बेस कौन सा होगा हमारा, कैटलिस्ट कौन सा है, सॉल्वेंट कौन सा है, तो वो आपको आइडेंटिफाई करना होगा। अगर आपके पास लिस्ट है तो आप इजीली आइडेंटिफाई करेंगे कि यहाँ पे कौन सा रीजेंट है, कौन सा सॉल्वेंट है, कौन सा बेस है, कौन सा कैटलिस्ट है। तो अगर आपको वो पता चल जाएगा तो आपके लिए क्वेश्चन सॉल्व करना आसान हो जाएगा। तो रीजेंट की वीडियो तो आपको मैंने दे दी है, बेस की वीडियो भी मैंने दे दी है, और आज के वीडियो में मैं आपको दूंगा सॉल्वेंट की वीडियो। फिर मैं एक और वीडियो दे दूंगा आपको कैटलिस्ट के बारे में, तो वो भी आप ज़रूर देखें, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, फर्स्ट है हमारा एच टू ओ, फिर एन एच थ्री, फिर T H F, that is our tetrahydrofuran. तो ये आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में काफ़ी बार देखने को मिलेगा और आने वाली एग्जाम्स में भी आपको देखने को मिलेगा। फिर है हमारा एसिटिक एसिड, तो एग्जाम में आपको ए सी ओ एच लिखा हुआ मिलेगा। फिर हमारा बेंजीन है, वो भी सॉल्वेंट है, टोल्यूइन भी सॉल्वेंट है, ठीक है। फिर आता है हमारा साइक्लोहेक्सेन, तो ये हमारा ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, acetone, pentane, methanol, ethanol, chloroform, carbon tetrachloride, फिर है हमारा एसीटोन नाइट्राइल। तो ये जो सॉल्वेंट है, देखिए यहाँ पे मिथेनॉल से लेकर एसीटोन नाइट्राइल और ये जो हमारा है साइक्लोहेक्सेन एसीटोन, तो ये तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में काफ़ी बार देखने को मिलेगा, ठीक है। फिर आता है हमारा tertiary butyl alcohol, then chlorobenzene, then हमारा वन टू डाइक्लोरोइथेन, फिर डाई इथाइल ईथर, तो ये भी आपको बहुत बार देखने को मिलेगा। फिर है हमारा वन टू डाईमिथॉक्सी इथेन, तो ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सॉल्वेंट है। और एग्जाम में क्या करते हैं, आपको ये पूरा स्ट्रक्चर नहीं देते, यहाँ पे शॉर्ट में लिख देते हैं कि डीएमएफ है या फिर डीएमई है, डीएमपी है, ऐसे करके आपको शॉर्ट में लिख देते हैं। तो अगर आपको उसका फुल फॉर्म नहीं पता, अगर आपको उसका स्ट्रक्चर नहीं पता, अगर उसका फंक्शन नहीं पता कि ये सॉल्वेंट है या फिर बेस है या फिर रीजेंट है, तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करना टफ पड़ेगा, समझ ही नहीं आएगा कि यहाँ पे इसका रोल क्या होगा। तो इस वजह से आपको लिस्ट की ज़रूरत पड़ेगी। और लिस्ट के लिए आप क्या कीजिए, यहाँ पे जो स्क्रीन है उसका जब मैं स्क्रीन क्लियर करूँगा तो आप उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, और या फिर अपनी कॉपी में लिख दीजिए। तो ये हमारा डीएमई मोस्ट इम्पॉर्टेंट सॉल्वेंट है। फिर आता है हमारा डीएमएफ, तो ये भी आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप एनालाइज करेंगे तो बहुत बार देखने को मिलेगा। तो डीएमएफ का फुल फॉर्म है हमारा डाईमिथाइल फॉर्मामाइड और उसका स्ट्रक्चर है N M E two twice C H O, okay. फिर है हमारा डी एम एस ओ, ये भी इंपॉर्टेंट सॉल्वेंट है जिसका स्ट्रक्चर है C A three S O C A three. फिर है हमारा ethyl acetate, ethylene glycol, glycerine, तो ये भी हमारे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा हेप्टेन एंड हेक्सामिथाइल फॉस्फोरामाइड, जिसका शॉर्ट फॉर्म है एच एम पी ए। तो एग्जाम में आपको एच एम पी ए लिखा हुआ मिलेगा या फिर आपको एच एम पी टी भी मिलेगा। तो एच एम पी टी का फुल फॉर्म है हेक्सामिथाइल फॉस्फोरस ट्राइअमाइड। तो इन दोनों में फ़र्क क्या है, ये ऑक्सीजन का, ओके। तो बेस की जो लिस्ट थी, अगर आपने वो वीडियो देखा हुआ है तो वहाँ पे मैंने ये दोनों ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल का वहाँ भी मेंशन किया हुआ था। तो ये दोनों हैं वो बेसिक भी है एंड सॉल्वेंट की तरह भी काम करते हैं। फिर है हमारा most important solvent that is our D C M और उसका दूसरा नाम है मिथिलीन क्लोराइड। तो ये तो आपको बहुत बार देखने को मिलेगा, ठीक है। फिर है हमारा नाइट्रोबेंजीन, ओके। फिर नेक्स्ट आता है हमारा पीरिडीन, पीरिडीन, ट्राइथाइल अमीन, ऑर्थोमेटापेराजाइलिन। फिर आता है हमारा एन मिथाइल टू पायरोलिडिनॉन, जिसका शॉर्ट फॉर्म है एन एम पी और स्ट्रक्चर उसका ऐसा मिलेगा। तो एग्जाम में या तो एन एम पी लिखा हुआ मिलेगा या तो फिर स्ट्रक्चर लिखा हुआ मिलेगा। ओके, तो आपको ये भी याद रखना है, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है हमारा डाइऑक्सिन और इसका स्ट्रक्चर है सिक्स मेंबर रिंग में दो ऑक्सीजन। ओके, फिर है हमारा पिपरिडिन, यहाँ पे सिक्स मेंबर रिंग में कार्बन को हम रिप्लेस करेंगे नाइट्रोजन से, तो हो जाएगा हमारा पिपरिडिन। फिर है हमारा डोडेकेन, जिसके दूसरे नेम है डाईहेक्साइल या फिर बाईहेक्साइल या फिर एडाकन ट्वेल्व एंड ड्यूडेकेन। तो डोडेकेन मतलब क्या होगा कि हमारे मॉलिक्यूल में ट्वेल्व कार्बन हो गए और उसका मोलिकुलर फॉर्मूला होगा C H three C H two ten times C H three. Okay, फिर है हमारा नाइट्रोबेंजीन। उसके बाद आता है हमारा H two S O four, formic acid, isopropyl alcohol, one propanol, one butanol, formamide, methyl ethyl ketone, जिसका शॉर्ट फॉर्म है एम ई के। तो एग्जाम में आपको एम ई के लिखा हुआ मिलता है तो आपको समझ जाना है कि ये हमारा मिथाइल इथाइल कीटोन है और ये एज अ सॉल्वेंट वर्क करेगा। ओके, फिर नेक्स्ट है हमारा प्रोपियोनिक एसिड, जो कि हमारा एसिड है और सॉल्वेंट की तरह भी काम करेगा। फिर नेक्स्ट है हमारा di ethyl amine, butyl amine, propyl amine, फिर ट्राईफ्लोरो एसिटिक एसिड, तो ये भी इम्पोर्टेंट है, आपको काफ़ी बार देखने को मिलेगा। फिर है फिनॉल परफ्लोरोहेक्सेन, जिसमें हम हेक्सेन में हाइड्रोजन को रिप्लेस करेंगे फ्लोरीन से, तो ये सभी हमारे इम्पोर्टेंट सॉल्वेंट्स हैं। फिर है हमारा ट्राईफ्लोरोटोल्यूइन, जिसमें हम सी एच थ्री को रिप्लेस करेंगे सी एफ थ्री से, तो ये हो जाएगा हमारा ट्राईफ्लोरोटोल्यूइन, तो ये भी हमारा ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है। फिर है हमारा मिथाइल साइक्लोहेक्सेन, तो साइक्लोहेक्सेन में हाइड्रोजन को रिप्लेस करेंगे सी एच थ्री से, तो वो भी हमारा ऑर्गेनिक सॉल्वेंट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है हमारा डेकालिन, तो डेकालिन भी सॉल्वेंट की तरह काम करता है। फिर नेक्स्ट है हमारा फ्रियॉन इलेवन, तो चलिए अब ये भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, अब बाकी बचे हैं हमारे फोर सॉल्वेंट, जिसमें फर्स्ट है हमारा कार्बन डाइसल्फाइड, जिसका मोलिकुलर फॉर्मूला है सी एस टू, तो ये हमारा ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है। फिर है हमारा प्रोपाइलिन कार्बोनेट, तो इसका आपको एग्जाम में स्ट्रक्चर देखने को मिल सकता है, तो ये स्ट्रक्चर से आपको समझ जाना है कि ये हमारा सॉल्वेंट होगा। फिर है हमारा सल्फोलेन, तो इसका स्ट्रक्चर है फाइव मेंबर रिंग में एक कार्बन को SO2 से रिप्लेस करेंगे तो हो जाएगा हमारा सल्फोलेन। फिर लास्ट है हमारा वन ब्यूटाइल मिथाइल ईथर, जिसका शॉर्ट फॉर्म है एम टी बी ई। तो एग्जाम में आपको एम टी बी यू लिखा हुआ मिल सकता है या फिर इसका ये स्ट्रक्चर भी दिया हुआ हो सकता है। तो आपको समझ जाना है कि ये हमारा सॉल्वेंट है। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आपने रीएजेंट की लिस्ट, नेम रिएक्शन की लिस्ट और बेस की लिस्ट का वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो वो भी आप ज़रूर देखें। ठीक है, thank you for the watching.